नमस्कार दोस्तो मैं रोईत लश्ट टेक्निकल क्लासेज में आपका फिर्शे स्वागत है दोस्तो आज हम बात करेंगे भुगोल या जोग्राफिय के टॉप 50 क्यूशन दोस्तो बहुत शांधार यह सेशन रहने वाला है और वीडियो को अंतक देखना दोस्तो और वीडियो करेंगे दोस्तो चैनल से पहली बार जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आएकन की कंट्री को प्रेस जरूर कर लेना तो बढ़ते हैं दोस्तो आजके पहले से पहले सेशन रहेगा बहुत ही अच्छा वीडियो है तो 50 क्यूशन जोग्रोफि हमारा कि भूगोल का जनम दाता किसे का गया है तो दोस्तों भूगोल का जनम दाता है किसे का गया है तो दूसरा कुशन है दोस्तों किसे बहुतिक भूगोल का जनक कहा जाता है तो दोस्तों पूछ रहा है कि किसे बहुतिक भूगोल का जनक कहा जाता है तो दोस्तों पूछ कुंपों किसको का जाता पोली डॉनियम को नेस्ट बूस्तों थे जूरी ह हं बाइद बहुठ में बहने वाली कौंसी नदी करक्रेखा को दो बार करती है दोस्तों ये कारती है हमारी माई नदीजे होती है दोस्तों वे कितिवार कारती है दोवार कारती है तो दोस्तों बढ़ते हैं नेस्ट कुषिशन के और नेस्ट कुषिशन है दोस्तों हमारा बेरल दीप किस राज्य या फिर केंदर सासिज परदेश में इस्तित है जो भारत का एक मातर सक्रिय ज्वाला मुखी है दोस्तों इस कुषिशन का राइट आंसर है अंडबार दीप याद करना दोस्तों अंडबार दीप राइट आंसर हो जाएगा नेस्ट कुषिशन के और बढ़ते हैं बारत का सबसे बड़ा यूरिनियम खान जादु गोंड़ा भारत के किस राज्य में स्थित है और कुषिशन इंपोटेंट है तो दोस्तों यह हमारा जारकंड में कहा जाता है तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रहम्पुत नदी जिसको सांगपों कह जाता है नइस्ट क्यूशन बढ़ते हैं दोस्तों नागरजून सागरपरियोजन किस नदी पर इस्ती से और यह रियरician पोस्तों डोस्तों वेरियर इंपोस्तिशन है वेरिय सबसे जोता संघ सासित पड spritश कौन सा है तो दोस्तों ने कौन सी चोटी अंडबार निकोबार दीब समू के सबसे चोटी सबसे उची है दोस्तों कौन सी चोटी अंडबार निकोबार दीब समू के सबसे उची है तो दोस्ते इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा सैंडल पिक क्या दोस्तों सैंडल पिक Sandal prior right answer हो जाएगा Next question पिर बढ़ते हैं दोस्तो किस देश के साथ बारत की सभसे लंबी अंतराश्चता सिमह लगती है और question very very important है दोस्तो किस देश के साथ बारत की सभसे लंबी अंतराश्चता सिमह लगती है तो यह लगती है दोस्तों हमारी बांगादेश के साथ नेस्ट कुशन है दोस्तों मोसम की दसाओ दसाओ का अध्यान को क्या का जाता जिसे को कहते हैं मेट्रिलोजी तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारे मेट्रिलोजी नेस्ट कुशन है दोस्तों मैगलेन जल का पठार दोस्तों किशन सारे इंपोर्टेंट है टॉप फिप्टी बोल या जोग्रोफी के क्विशन मैंने लिए और वीडियो को अंतक देखना आपको जीए व्रों किशन है जो एक्जाम बार-बार पूछे जाते हैं मैं किशन के बढ़ते हैं दोस्तों किस बंदरगा को बटवारे का पुत्र का जाता है और दोस्तों किशन इंपोर्टेंट है तो बटवारे का पुत्र किशे का गया है तो भारत भारत के गुचरात राजजे के कच जिले में इस्तित कांडला बंदरगा को बटवारे का पुत्र का जाता है मिट्टियों के अध्यान को क्या का जाता है मिट्टियों के अध्यान को हम कहते हैं दोस्तो पैडोलोजी याद रखना पेडोलोजी कहते हैं मिट्टी के देन को भारत का सबसे बड़ा बंदरगा जवार लाल नेरू बंदरगा मुंबोई के अंदर रिस्तित है नेस्ट है मालवा के पठार किस मिट्टी में सौरधिक मातरा में पाई जाती है तो यह पाई जाती काली मिट्टी संगमर्मर किस परकार की चटनों की सहनी में आता है तो दोस्तों संगमर्मर है वे जो किस परकार की चटनों की सहनी में आता है तो यहाद है का इंतरिक चटन तो दोस्तों नेक्ट क्षिशन के बढ़ते हैं नेक्षिशन है ट्वंटीवन भारतिय किस राज्य में मेकार परवत माला इस्तित है और क्षिशन वेरी वेरी इंपोर्टेंट है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों और दोस्तों यह उत्राखन में माउजुली दीप जो विशु का सबसे बड़ा नदी दीप है बारत की किस राज्य में तो दोस्तों यह हैं हमारा असम राज्य में तो डोप 50 क्षिशन की में बात कर रहा था वीडियो को पूरा देखना अंदक देखना बहुत अच्छा है सेस कि भुगोल की वह विज्ञान जिसमें प्रतिवी को सुथंते ग्रैक के रूप में मानता देते हुए उसके समस्त गटना हों अंत संबंदों का अध्यान किया जाता है तो दोस्तों किसी ने कहा था काल रिटेन है किसी ने कहा था काल रिटेन है नैस्ट 25 क्रिश्चा है हमार साथ के कितने राज्यों सोगर गुजरती है तो दोस्तों गुजरती आठ राज्यों से नैस्ट कुछन ने दोस्तों कोरमंडल टट किन दो बारतियर राज्य के टटिये बुबा को कहा जाता है तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अंदर परदेश और तमिल लाड़ों बढ़ते हैं नैस्ट कुछन की और करनाटक राज्यों में इस्तित जोग परपात किस नदी पर इस्तित है और कुछन वेरी वेरी इंपोर्टेंट है दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सरावती नदी बढ़ते हैं नैस्ट कुछन की और सीप किला दर्रा किस राज् इंपोर्टेंट कुश्यन है और यह हमारे हमदाबाद गुजरात में नेस्ट कुश्यन है नेता जी सुभासंद बोज अंतराष्टे वाइड़ा कहां इस्तिताथ दोस्तों यह कलकता में कहां है कोलकता में उमीद दोस्त आपको सेशन बहुत अच्छा लग रहा हुगा दोस् से ही हमारे अंदर एक मोटिवेशन एक उड़जा मिलती है कि हमारे मेरा वीडियो इस चैनल का वीडियो मेरे चोटे बैन बाई यह बड़े भाईयों को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है और पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर करना बहुत मैंस से वीडियो बनाते हैं आ दोस्तो फिरी है तो दोस्तो लाइक जरूर कर देना रहा है किसके कारण इस गरे करता है। कर दोस्तों यह हमारा बुद्रिया फिर मरकर इसको कहते हैं संग दोस्तों यह थो फिप्टी किश्ट की बात कर रहा हूं सारे इंपोरेंट है क्षिशन से बीडियों में बने रहे अंतक मैंस्ट कुछ न दोस्तों कौन सा जल मनरूप मध्या अमेरिका को रूस से अलग करता है और कुछिशन वेरी वेरी मौट इंपोरेंट है दोस्ते सकुछिट राइट अंसर जाहिए बेरिंग जल्ड मनरूप जो मध् लुटो वेरी इंपोर्टेन्ड कीशन है भारत का वह एक महतर राजह जो मुहारेशम का अत्पदम करता तो दोस्तो यह करता इमारासम नेक्ष्ट कीशन है दोस्तो डक्कन का पतार सबसे बढ़ा जल प्रवातंतर कौन सा है तो दोस्तो यह गोदावरी कौन सा द्यान में स्थीतर दोस्तों यह है इंद्रा गांदी वन्यजी वद अभ्यारण में नैस्ट है 43 किस प्रकार के जुवार की उचाही सबसे कम होती है तो दोस्तों योतिम नीमन जुवार की नैस्ट किस्टन है भागली का दार पर भ्रह्मान की अद्धियन को क्या का जाता है तो इसको कहते हैं कोस्मालोजी तो सारे कुष्टन वेरी वेरी इंपोटेंट है 50 कुष्टन की बात करना टॉप 50 और भी इसी तरह के वीडियो में अच्छे अच्छे लेके आऊंगा दोस्त नाम क्या है तो दोस्तों यह गोबी क्या धेस कच्छे तेल का सबसे बड़ा बंडारा को यह वेयरी वेरी इंपो carbon ठीक है दोश्तू बढ़ते हैं थिस्ट से याद रखना परत्री पर दूरी पर किस और खूमती है तो यह गूमती है दोस्तो पश्चिम चेपूरो की ओर भूमाद्या विश्वत रेखा कि निकट किस तरह के वन पाए जाते है तो है पाए जाते है उसन कटिबंद वर्शा वाले वन ठीक है दोस्तो भारतिय की स्राज्य में एशिया की अंडे की कटोरिक आ जाता है वेरी वेरी इंपर्डेंट तो इसका राइटांस हो जाएगा आंधर प्रदीश तो दोस्तो उमीद है दोस्तो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर कर लेना दोस्तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर कर लेना तो कैसी लगी वीडियो दोस्तो सैसेन बहुत अच्छा रहा था दोस्तो आज के लिए इस वीडियो में इतना है जिन दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब निकर सब्सक्राइब कर लेना और लाइक जुरूर कर लेना और बेल आकान की कंटियों प्रेस कर लेना आज के लिए वीडियो में इतना थेंक यू